जय गाज माता की। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। आज मैं आपको गाज माता के व्रत की विधि और कथा सुनाऊंगा। यह व्रत पुत्र प्राप्ति के लिए होता है। जिनके पुत्र है, संतान है, उनकी आयु लंबी होती है, कभी कोई कष्ट नहीं आता। भाद्रपद मास के महीने में इस कथा का प्रतिदिन श्रवण करना चाहिए। प्रत्येक महीने में आप प्रतिदिन ये कथा सुन सकते हैं। बहुत ही सुंदर कथा है। इसके सुनने से गाज माता की कृपा बनी रहती है। माता भगवती, माता दुर्गा हमारी सभी मनोकामनाएं पूरी करती हैं। इस दिन आप अपने इष्ट देवता की पूजा भी करें। यह व्रत भाद्रपद माह में किया जाता है। यदि किसी के पुत्र पैदा हुआ हो या पुत्र का विवाह हुआ हो या पुत्र प्राप्ति नहीं हो पा रही हो, जब विवाह होता है तो उसी वर्ष भाद्रपद माह में किसी शुभ दिन को देखकर गाज माता का व्रत व उद्यापन किया जाता है। किसी के पुत्र नहीं हो रहा है तो गाज माता के लिए आप बोलें कि गाज माता मेरे जब पुत्र की प्राप्ति होगी तब मैं उद्यापन करूंगा, कढ़ाई करूंगा, तो मनोकामना अवश्य पूरी होती है। सात जगह चार चार पूड़ी और हलवा रख करके उस पर कपड़ा व रुपया रखें। एक जल के लोटे पर सात या स्वास्तिक चिन्ह बनाएं। सात दाने गेहूं के हाथ में लेकर गाज माता की कथा सुनें। इसके बाद सारी पूरी ओढ़नी पर रखकर सासू जी के पैर छू कर के देते हैं। बाद में लोटे के जल में कुछ मीठा मिलाकर के भास्कर भगवान यानी सूर्य भगवान को अर्घ दिया जाता है। इसके बाद सात ब्राह्मणियों को भोजन कराकर दक्षिणा देकर के स्वयं भोजन करते हैं। Gaajmatakikatha। पुराने समय की बात है, एक राजा थे। राजा बड़ा धर्मात्मा था। वह नियमित रूप से भगवान की पूजा पाठ किया करता था और प्रजा की भी देखभाल किया करता था। राजा बड़ा ही धार्मिक था, लेकिन उसके एक ही दुख था, उसके कोई पुत्र नहीं था, कोई संतान नहीं थी। राजा रानी संतान के ना होने से बड़े दुखी थे। वह दिन रात यही सोचा करते थे, हमारी संतान नहीं है, हमने भगवान की विशेष पूजा अर्चना की, लेकिन फिर भी हमारे कोई संतान नहीं है। पता नहीं भगवान यह सुख हमें क्यों नहीं दे रहे। मेरे बाद में कौन राज्य बाल संभालेगा, कौन हमें जल देगा, इसी चिंता में राजा रहता था। एक दिन रानी ने गाज माता से प्रार्थना की, अगर मेरे गर्भ रह जाए तो मैं तुम्हारे हलवे की कढ़ाई करूंगी। और उसने रानी ने सुना कि गाज माता मनोकामना पूरी करती हैं, तो उसने गाज माता से प्रार्थना की कि हे गाज माता, यदि मेरे गर्भ रह जाए तो मैं आपके लिए हलवा पूड़ी की कढ़ाई करूंगी।
इसके बाद गाज माता प्रसन्न हो गई और रानी को वरदान दिया। रानी गर्भवती हो गई। राजा के घर पुत्र पैदा हुआ और जब रानी ने यह बोला था तो माता गाज माता कृपा से रानी गर्भवती हुई और उसके पुत्र पैदा हुआ। इस इस प्रकार पुत्र पैदा होने पर खुशी मनाई गई, परंतु गाज माता की कड़ाई करना रानी भूल गई। इस पर गाज माता क्रुद्ध हो गई। एक दिन रानी का बेटा पालने में सो रहा था। आंधी पालने सहित लड़के को उड़ा ले गई और ले जाकर के भील भीलनी के घर पालने को रख दिया। जब चारों तरफ लड़के की खुशी मनाई गई, लेकिन जो रानी थी उसने बोला था, कढ़ाई बोला था कि गाज माता की कढ़ाई करूंगी जब मेरे पुत्र होगा, संतान होगी। लेकिन पुत्र भी हो गया, खुशी भी मना ली, उसने उन्हें कढ़ाई नहीं की। इससे गाज माता क्रुद्ध हो गई, यानी क्रोधित हो गई। उन्होंने उस लड़के को उठा करके वहाँ से और भील भीलनी के घर पहुँचा दिया। भील भीलनी भी गाज माता की पूजा किया करते थे, वो भी गाज माता की पूजा करती थी। जब भील भीलनी जंगल से घर आए, उन्होंने अपने घर में एक बालक को पालने में सोता हुआ पाया। भील भीलनी दोनों बड़े प्रसन्न हुए। उन्होंने भगवान का प्रसाद समझकर भील दंपत्ति ने उस पत्र को रख लिया और उन्होंने खुशी खुशी कहा, ये भगवान का प्रसाद है, हमारी कोई संतान नहीं थी, भगवान ने हमारी सुन ली। एक धोबी था जो राजा और भील भीलनी दोनों के कपड़े धोया करता था। भील जो धोबी था वह भील और राजा दोनों के कपड़े धोया करता था। धोबी राजा के महल में कपड़े देने गया तो उसे वहां पर शोर सुनाई दिया। जब वो धोबी राजा के कपड़े लेकर के महल में गया तो वहां पर उसे चारों तरफ शोर सुनाई दिया। जब थोड़ा सा आगे बढ़ा तो उसके कानों में आवाज़ आई कि भाई राजा के लड़के को कौन ले गया, राजा के लड़के को कौन ले गया। कोई कहता चोर ले गया, कोई कहता है कोई रागी ले गया, और कोई कहता है कि गाज माता राजा के लड़के को ले गई। गाज माता क्रोधित हो गई क्योंकि रानी ने कुछ बोला होगा, इसलिए गाज माता ने उस लड़के को उठा लिया। रानी ने वह कार्य पूरा नहीं किया होगा। चारों तरफ यह आवाज़ सुनाई दी। तभी धोबी महल के अंदर गया और राजा से बोला कि हे राजन, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ। राजा ने कहा, कहिए क्या बात है। तब धोबी ने कहा कि महाराज, मैं भील भीलनी के कपड़े भी धोता हूँ, आपके भी कपड़े धोता हूँ। जब मैं सुबह भील भीलनी के कपड़े देने गया तो वहाँ पर मुझे एक लड़का पालने में सोता हुआ दिखाई दिया। वह पालना आपके लड़के जैसा ही था, जैसा आपके लड़के का पालना था वैसा ही वह पालना था। लेकिन मुझे महान आश्चर्य जब हुआ कि जब भील भीलनी के कोई संतान ही नहीं है तो उनके यहाँ पर यह लड़का कहाँ से आया।
राजा को संशय हुआ। उन्होंने भील भीलनी को बुलाया और पूछा कि तुम्हारे जब कोई संतान नहीं है तो तुम्हारे घर पुत्र कहाँ से आया? भील ने हाथ जोड़ करके बोली कि महाराज, मुझे क्षमा करें, मेरे कोई संतान नहीं थी, ये भी सत्य है, लेकिन मैं गाज माता की पूजा करती हूँ। मैं और मेरे पति गाज माता की पूजा करते हैं, नियमित रूप से सूर्यदेव को अर्घ देते हैं, अपने इष्ट देवता की पूजा करते हैं, पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला के कच्चा सूत लपेटते हैं। इसलिए गाज माता ने प्रसन्न होकर के हमारी व्यथा को सुन लिया और हमें पुत्र रत्न दिया है। यह सब बातें रानी सुन रही थी। रानी को तुरंत अपनी भूल का एहसास हुआ। उन्होंने कहा कि मैंने भी गाज माता के लिए कढ़ाई बोली थी, लेकिन मैंने कढ़ाई नहीं की। तुरंत वह महल में गई और वहाँ पर उसने देसी घी में कढ़ाई की, पूरी हलवा बना करके तैयार किया, मिष्टान बना करके तैयार किए, गाज माता के नाम का दीपक जलाया और उन्होंने गाज माता से प्रार्थना की कि हे माता, मुझसे बड़ी भूल हुई, मुझे आप क्षमा करें। हे गाज माता, मेरी भूल को आप क्षमा कर दीजिए। मुझसे जो भूल हुई है वो क्षमा योग्य नहीं है, लेकिन कहते हैं कि भगवान के लिए सभी समान हैं, अगर कोई गलती हो जाए तो वो क्षमा जरूर करते हैं। इसलिए प्रायश्चित रूप में मैं हाथ जोड़ करके अपने इष्ट देवता, कुल देवता और गाज माता सभी से क्षमा याचना करती हूँ कि मेरी भूल को क्षमा करें। जो मैंने बोला है वह किया, उससे भी ज़्यादा करूँगी, लेकिन मेरे पुत्र को वापस दे दीजिए। उन्होंने घर पर पूजा की, गाज माता की पूजा की और विधि विधान से गाज माता को भोग लगाया। इससे गाज माता प्रसन्न हो गई और प्रसन्न होकर के राजा के लड़के को ला करके दे दिया। भील दंपत्ति भी घर पर बहुत संपन्न हो गए, उनके यहाँ पर भी धन धान्य हो गया और भगवान की कृपा से, गाज माता की कृपा से उनको भी पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई। हे गाज माता, जैसे तुमने भील दंपत्ति को धन दौलत और पुत्र दिया तथा रानी का पुत्र वापस ला दिया, उसी तरह हे माता सबको धन देना, पुत्र देना, सभी की मनोकामना पूरी करना। यह कथा सुनने से सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं। भगवान प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करते हैं। जो कलश का जल है वो उसका आप सूर्य देव को अर्घ दें और इस कथा को सुनने के बाद माता को भोग लगाएं। उसके बाद आप प्रसाद ग्रहण करें। इस प्रकार से यह व्रत संपूर्ण होता है। भाद्रपद मास में प्रतिदिन इस कथा को श्रवण करें, इससे पुत्र प्राप्ति के योग बन जाते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को दबाएं, कमेंट में जय गाज माता दी जरूर लिखें।